अस्सलाम वालेकुम। आज हमारी बातचीत का सब्जेक्ट इम्पोर्टेंस ऑफ सब्र है। quran और हदीस में सब्र की बहुत अहमियत बताई गई है। quran के चैप्टर अल ज़ुमर में आया है, Truly those who persevere patiently will be requited without measure. Meaning that सब्र का बहुत अनलिमिटेड रिवॉर्ड है। तो आज हम इसी सब्जेक्ट पर बातचीत करेंगे प्रोफेसर Farida Khanam से। तो आइए उन्हीं से बातचीत करते हैं। अस्सलाम वालेकुम आपा, कैसी हैं आप?
वालेकुम सलाम। जी सब ठीक है, आप भी ठीक हैं?
जी अल्हम्दुलिल्लाह। आपा ये सब्जेक्ट आपने पिछले महीने भी लिया था, इम्पोर्टेंस ऑफ सब्र, लेकिन क्योंकि ये इतना इम्पोर्टेंट सब्जेक्ट है और सब्र एक ऐसी चीज़ है जो अक्सर हम देखते हैं लोगों में नहीं पाई जाती, तो हमने सोचा कि कुछ और नए एस्पेक्ट्स हम सब्र को लेकर आपसे सवाल के तौर पे पूछें। तो इसीलिए आज का टॉपिक भी हमने वही रखा है, इम्पोर्टेंस ऑफ सब्र। तो आपका सबसे पहले तो यही सवाल है कि इम्पोर्टेंस ऑफ सब्र क्या है, इसके बारे में हम सबको बताएं।
देखिए, सब्र के लिटरल माने हैं रुकना, थामना, जिसको हम कहते हैं सेल्फ कंट्रोल, सेल्फ डिसिप्लिन। तो असल में आजकल जो है ना सबसे ज़्यादा इसकी ज़रूरत है, लोगों में बहुत ज़्यादा बेसब्री पाई जाती है, तो इसलिए थोड़ा सा और एस्पेक्ट हम इसको लेंगे आज सब्र का। तो सब्र की लोग कहते हैं भाई इतनी ज़्यादा ज़रूरत क्यों है सब्र की? असल में सब्र जो है लिंक है अल्लाह ताला के क्रिएशन प्लान से, क्योंकि क्रिएशन प्लान के तहत इंसान को टोटल फ्रीडम दी गई है। इंसान इस दुनिया में टेस्ट के लिए आया है, तो टेस्ट के लिए अगर फ्रीडम ना हो तो वो टेस्ट कैसे देगा? अब जब फ्रीडम है तो वो कभी प्रॉपर यूज़ करेगा, कभी मिसयूज़ करेगा। तो उस वक्त आपका क्या रिस्पांस हो, नेगेटिव हो पॉजिटिव हो, उसी को सब्र कहते हैं। तो कभी आप सब्र करेंगे और कभी आप लड़ जाएंगे, इमोशनल रिस्पांस देंगे। तो ये तय करेगा कि आपके अंदर कितना ज़्यादा ईमानी ताकत है, कितना ज़्यादा आप खुदा से डर के काम कर रहे हैं और हर बात में सोचते हैं कि इसमें खुदा की मर्ज़ी क्या है। तो जब आप सोचेंगे खुदा की मर्ज़ी क्या है तब आप सब्र करेंगे, क्योंकि सब्र भी वो वक्ती एक होता है, ऐसा नहीं है कि हमेशा हमें सब्र ही करना है। हालात बदलते रहते हैं, नए नए मौक़े आते रहते हैं, उन मौक़े को इस्तेमाल करके हम कामयाबी हासिल कर लेते हैं। तो सब्र जो है आम इंसानों ही के लिए नहीं है, बल्कि पैगम्बरों ने भी बहुत ज़्यादा सब्र किया। पैगम्बरों को सब्बार कहा गया, क्योंकि पैगम्बरों का तो बहुत ज़्यादा अपोजिशन हुई। वो एक नया मैसेज खुदा का लेकर आते थे, जो लोगों के जो उनका जो था लाइफ स्टाइल, जो उनकी सोच, उनके बिलीफ्स, तो उसके वो ख़िलाफ़ होता था। तो इस वजह से, उस कंडीशनिंग की वजह से वो पैगम्बरों को बहुत ज़्यादा सख्त उनका उन बिहेवियर होता था पैगम्बरों से। तो वो सब्र करते थे, क्योंकि अगर सब्र ना करें तो वो कोई काम नहीं कर पाते, वो लड़ाई हो जाती, जंग हो जाती। उस ज़माने में तो हर एक हथियार लेकर चलता था। वो ज़माना ऐसा था कि वहाँ पर कुछ सिक्योरिटी वगैरह तो होती नहीं थी, पुलिस की, फ़ौज की, तो हर आदमी हथियार लेकर चलता था। और अगर आप सब्र ना करें, आप प्रोवोक कर दें, तो वो जंग हो जाएगी। तो इस वजह से बहुत ज़्यादा सब्र करना पड़ता था, ताकि कभी तो वो मौका आए जब वो अपनी बात को नॉर्मल अंदाज से, मोतदिल अंदाज से कर सकें। तो आज सबसे ज़्यादा लोग जो हैं उस पर हैं, पॉलिटिकल पावर पर। वो सबसे ज़्यादा उनको शिकायत है कि एक कौम को पॉलिटिकल पावर मिलता है तो उसके बाद वो चाहता है कि वो वो कौम चाहती है कि हमेशा हमारे ही पास रहे वो। जब दूसरे को पावर मिल जाता है, उसमें ज़रूर कुछ जंग होती है, कुछ वायलेंस होता है, कुछ, तो वो समझते हैं कि इसने हमारे साथ साजिश करके ये जंग जीती है, तो वो फिर बहुत ज़बरदस्त तरीके से उनके ख़िलाफ़ हो जाते हैं। तो मिसाल के तौर पर पहले रोमन्स ने तकरीबन 2000 साल तक हुकूमत की और काफ़ी उन्होंने दुनिया को दिया, एक बहुत बड़ा ख़ित्ता उन्होंने यूनाइट किया पैक्स रोमाना के तहत। फिर दो साल दो हज़ार साल के बाद फिर असल में होता क्या है कि एक पुरा कौम पुरानी हो जाती है, वो, वो उसमें वो एनर्जी वो वो नहीं रह जाती कि वो मज़ीद काम करे, क्योंकि इस दुनिया में बहुत ज़्यादा अल्लाह ताला ने पोटेंशियल रख दिया है और उस पोटेंशियल को हमें एक्चुअल बनाना होता है। तो वो एक हद तक एक कौम करती है, फिर उसके बाद उसको ज़वाल हो जाता है, तो अल्लाह ताला किसी दूसरी कौम को खड़ा करते हैं। तो सबसे ज़्यादा यहाँ ये बात समझनी है कि इस दुनिया की हर चीज़ टेस्ट है, चाहे वो कामयाबी हो, नाकामी हो, कोई कोई पॉलिटिकल पावर हो, पॉलिटिकल पावर ना हो, हर चीज़ एक टेस्ट है। अगर ये दिमाग में हम अपने बैठा लें तो हमारे बहुत सारे मसाइल ख़ुद ब खुद हल हो जाएंगे। तो इसी तरीके से जब मुसलमान आए तो उन्होंने एक हज़ार साल तक तकरीबन हुकूमत की, उन्होंने दुनिया को बहुत कुछ दिया। मौलाना ने अपनी किताब Islam the creator of the modern age में, Urdu उसका है islam दौर जदीद का खालिक, उसमें पूरा इसमें डिटेल से बताया है। तो उसके बाद ब्रिटिशर्स आए, फिर अमेरिका ने रूल किया और उसके बाद अब मल्टीनेशनल का दौर है। तो मल्टीनेशनल में क्या है कि हर हर कौम से, हर मुल्क से ज़्यादा जो टैलेंटेड लोग होते हैं वो मिलकर अपना कंपनी कायम करते हैं और बहुत बड़े बड़े काम कर रहे हैं वो। तो इस तरीके से हमें हर वक्त ये देखना है कि क्या खुदा की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ है और क्या खुदा की मर्ज़ी के मुताबिक है। क्योंकि एक मोमिन जो है ना, उसकी एक बाउसूल ज़िंदगी होना चाहिए। तो बाउसूल ज़िंदगी जब भी हो होगी जब वो सब्र करेगा, क्योंकि अगर बात बात में वो प्रोवोक हो जाए, बात बात में वो लड़ने लगे, तो उसका जो जो गोल है, जो वो अचीव करना चाहता है इस दुनिया में और आखिरत में, वो सब भंग हो जाएगा और वो कुछ नहीं काम कर पाएगा। तो बहुत सारे ऐसे इंडिविजुअल्स हैं, बहुत सारे कौमें हैं जो सिर्फ जंग कर रही हैं और उनको मिल कुछ भी नहीं रहा है। क्योंकि जंग जो है बिल्कुल जैसे रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अवॉइड किया, तो बहुत ज़्यादा अवॉइड करने की चीज़ है। सिर्फ मजबूरी की हालत में बहुत ही लिमिटेड पीरियड में जंग रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने की और वही हमारे लिए उसवा है। तो पहले ज़माने में जो बहुत ही ज़्यादा संजीदा लोग होते थे, तो जब उनके सामने कोई मसला आता था तो वो पूरा पूरा quran पढ़ पढ़ के देखते थे कि इसमें हमारे लिए क्या हिदायत है। तो इस तरीके से उनको कोई ना कोई हिदायत उसमें मिल जाया करती थी। तो वो हेस्टी रिस्पांस नहीं देते थे, बल्कि उनका वेल कंसिडर्ड रिस्पांस होता था, बहुत ही सोच समझ कर वो काम करते थे। तो इसीलिए मुसलमानों ने दौर अव्वल में बहुत बड़े बड़े काम किए, तमाम उलूम को उन्होंने मुदव्वन किया और सारी दुनिया में खुदा का पैगाम पहुंचाया। तो ये जो है हमारे लिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम देखें quran से, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से और असहाब रसूल की ज़िंदगियों से कि किस तरीके से उन्होंने सब्र किया और बड़ी बड़ी कामयाबियाँ हासिल की। क्योंकि quran में आया है वस्तईनु बिस्सब्र वस्सलात, तुम मदद मांगो, सब्र के ज़रिए से मदद हासिल करो और सलात। अब देखिए कि सब्र को सलात से इक्वेट किया गया है। तो सब्र इतनी बड़ी इबादत है क्योंकि सारे ही काम सब्र के ज़रिए से होते हैं। सब्र का मतलब है हालात से ऊपर उठकर सोचना, हालात में फंस कर नहीं रह जाना। जैसे मौलाना ने एक बार एक मिसाल दी है बिग बर्ड थिंकिंग की, कि जो बिग बर्ड्स होती हैं वो काफ़ी ऊपर उड़ती हैं, उनके विंग्स बहुत स्ट्रांग होते हैं, काफ़ी ऊपर उठती हैं। तो जब वो तूफ़ान आता है तो वो और ऊपर चली जाती हैं और इस तरीके से वो अपने आप को बचा लेती हैं। लेकिन जो छोटी चिड़ियाँ होती हैं वो नीचे उड़ती हैं और वो तूफ़ान की ज़द में आ जाती हैं। तो इस तरीके से हमें भी बिग बर्ड थिंकिंग को के उस तरीके को अपनाना चाहिए और हालात से ऊपर उठकर सोचना चाहिए और यही सब्र है।
जी और आपा ये आपने बहुत अच्छा कहा कि आ, मतलब एक वेल कंसिडर्ड रिस्पॉन्स होना चाहिए और सब्र का सब्र के वही मायने हैं और सहाबा का यही तरीका था। लेकिन आपा अक्सर हम देखते हैं कि ख़ासकर आज के दौर में कि लोग बहुत ज़्यादा राइट कॉन्शियस हो गए हैं एंड नॉट ड्यूटी कॉन्शियस। तो वो कहते हैं कि नीड फॉर सब्र जो है वो आ, वो किस लिए, उसी पे सवाल उठा देते हैं। तो मैं चाहूँगा कि आपने अभी बहुत अच्छे से इम्पोर्टेंस ऑफ सब्र तो बताया, तो नीड ऑफ सब्र उसके बारे में भी थोड़ा सा और बताएं।
तो सब्र की नीड इसी वजह से है ना कि इस दुनिया में, ये दुनिया सबके लिए है, हमारे अकेले की दुनिया नहीं है। जब हम सबके साथ मिलकर काम करेंगे, सबके साथ मिलकर रहेंगे, तो बहुत सारे ऐसे प्रॉब्लम आएंगे जहाँ सब्र करना पड़ेगा। अगर सब्र नहीं करेंगे तो लड़ाई होगी, हालात ख़राब हो जाएंगे। तो उस वजह से वो जो हमें करना है वो हम नहीं कर पाएंगे। अगर हम अपना कोई कंस्ट्रक्टिव काम करना चाह रहे हैं तो हम उसी में फंस कर रह जाएंगे, जंग में, लड़ाई में, और हम गुस्से में, इंतकाम में, हेट्रेड में।
जी।
अगर हमारे अंदर गुस्सा, इंतकाम, हेट्रेड आ जाए तो आप समझ सकते हैं कि हम कुछ कोई भी पॉजिटिव काम नहीं कर सकते हैं। तो ये इसलिए ज़रूरत है और हम करते ही हैं। हम अपने घर में करते हैं, तब हर आदमी की सोच डिफरेंट होती है, हर आदमी के इंटरेस्ट डिफरेंट होता है। अब वो कुछ करना चाहता है, हम कुछ करना चाहते हैं, तो हम हम उसको सब्र करते हैं, यानी हम उसको अलाउ करते हैं उसको काम करने के लिए। तो उसी उसूल को हम सोसाइटी में अप्लाई करें। तो सब्र जो है कोई ऐसी पसपाई की बात नहीं है, बल्कि एक ऐसी चीज़ है कि हम सब्र एक किस्म का मैनेजमेंट का एक उसूल है कि हम उसको सब्र के साथ बहुत ही सोच समझ कर हम अपने अपने उसूल को मुतय्यन करें। और उसी में quran की वर्स है, quran में तकरीबन सौ वर्स से ज़्यादा आया है सब्र की अहमियत के बारे में, क्योंकि तमाम कामयाबियाँ जो हैं वो सब्र पर डिपेंड करती हैं। और बहुत सारी ऐसी हदीसें हैं तो हम लोगों को ख़ास तौर पर ये करना है, क्योंकि मुसलमानों का ये है कि लोग साजिश कर रहे हैं उनके ख़िलाफ़ और उसकी वजह से वो तरक्की नहीं कर पा रहे हैं। तो इसके बारे में ख़ास तौर पर quran में, क्योंकि रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में भी ये मसला पेश आया था, तो quran में आया है कि ये जो है सब्र और तकवा की कमी की वजह से होता है, न कि किसी की साजिश की वजह से। यानी तुम्हारे अंदर सब्र और तकवा होगा तो किसी की साजिश जो है वो कारगर नहीं हो पाएगी। तो इस वजह से जो हमें करना है वो ये ऐलान नहीं करना है कि लोग हमारे ख़िलाफ़ साजिश कर रहे हैं, बल्कि हमें अपने अंदर झांकना है और अपने अंदर हमें सब्र और तकवा की सिफ़त पैदा करनी है। क्योंकि जो दुनिया का जो निज़ाम है वो तो बदलेगा नहीं, तो इसलिए हमें अपने ही आप को बदलना है, अपने ही आप को हमें चेंज करना है और ये दिमाग में बैठा लेना है कि इस दुनिया में हर चीज़ जो है इब्तिला के लिए है।
जी।
अल्लज़ी खलक़ल मौत वल हयात लियब्लुवकुम अय्युकुम अहसनु अमला, ये सूरह मुल्क में है। तो हर चीज़ इब्तिला है, हमारे अच्छे हालात भी इब्तिला हैं और बुरे हालात भी इब्तिला हैं। तो बुरे हालात में हम सब्र करें, अच्छे हालात में खुदा का शुक्र अदा करें, तो हर हालत में हमारे लिए इबादत ही इबादत का मौका है। तो जो है हम किसी भी तरीके से अनवांटेड सिचुएशन से बच नहीं सकते। सिर्फ हम ये कर सकते हैं कि सब्र करें, और सब्र वक्ती तौर पर होता है, फिर उसके बाद हम सोचते हैं, और जब हम पॉजिटिव माइंड के साथ जब सोचेंगे तो हमको ज़्यादा सुपीरियर सलूशन हमें समझ में आएगा। क्योंकि जब आदमी गुस्से में होता है ना तो उसको कोई बात समझ में नहीं आती। तो गुस्सा नहीं करें, इंत, इंतकाम के जज्बे से नहीं सोचें, बल्कि कूल माइंडेडली सोचें। सब्र का मतलब ये नहीं है कि हम बस बैठ जाएं, हम कुछ काम ना करें, बल्कि कूल माइंडेडली सोचने के बाद अपना कदम जो है क्या लेना है आगे वो मुतय्यन करें। तो सारे पैगंबरों ने भी यही किया, quran में बार बार आया है तो पैगंबर की ज़बान से कि जो तकलीफ़ तुम हमें दोगे हम तुम्हें हम उस पर सब्र ही करेंगे। ये चैप्टर फोर्टीन में आया है। क्योंकि अगर वो सब्र ना करते तो जो हालात का नॉर्मलाइजेशन, मोतदिल हालात ज़रूरी हैं खुदा का पैगाम पहुंचाने के लिए, तो वो हालात ही ख़राब हो जाते। अगर हालात नॉर्मल नहीं होंगे तो हमारी कोई बात दूसरे को अच्छी नहीं लगेगी। तो वो हालात नॉर्मल करने के लिए हमें सब्र करना पड़ता है। और सब्र जो है वो उसमें एक किस्म का मौलाना ने लिखा है कि वो लेसर इविल है, और जो है मतलब सब्र जो है हमें लेसर इविल तक ही महदूद हो रहता है कोई भी नुकसान। अगर हम सब्र ना करें तो हम ग्रेटर इविल तक पहुंचेंगे। इसकी बहुत सारी ऐसी मिसालें हैं कि लोग जो हैं सब्र नहीं करते। और फिर एक एक मेरे ही इल्म में ही एक एक मिसाल है कि रास्ते में कुछ टक्कर हो गई दो टू व्हीलर्स में, तो उन्होंने लड़ाई शुरू कर दी। वो ज़्यादा इतनी टक्कर भी नहीं हुई थी कि कोई नुकसान भी कोई ख़ास नहीं हुआ था, स्क्रैच पड़ गया था। लड़ाई शुरू हो गई, लड़ाई हो रही थी, फिर उसको मारपीट शुरू हो गई। फिर कोई वहाँ पर रास्ते में कोई लोहे का टुकड़ा मिल गया, उससे मारने लगे। अब उसका जो है ना हाथ और पाँव टूट गया, फिर वो केस बन गया। फिर बड़ी मुश्किल से कई लाख रुपए दे करके और किसी तरीके से वो केस ख़त्म हुआ। तो ये, ये इसी को कहते हैं ग्रेटर इविल। अगर सब्र कर लेते, जवाब ना देते, तो वो बात वहीं का वहीं ख़त्म हो जाती। चंद सिर्फ स्क्रैच पड़ा था, उसमें क्या है, चंद सौ रुपए में वो ठीक हो जाता। तो ये जो है बहुत ज़्यादा ज़रूरी है सब्र इस दुनिया में रहने के लिए। ये दुनिया जो अल्लाह ताला ने बनाई है, तो अल्लाह ताला ने एक निज़ाम के तहत बनाई है, उसी निज़ाम के तहत ही हम अपना काम कर सकते हैं। अगर उसके ख़िलाफ़ काम करेंगे तो हम ना तो इस दुनिया में कामयाबी हासिल कर पाएंगे और ना आखिरत में। तो इसको मौलाना कहते थे सेव योर सेल्फ, क्योंकि अगर कोई कुछ कहता है और हम गुस्सा हो जाते हैं, हमारे अंदर हेटरेट हो जाती है, तो हम अपने ही आप को वेस्ट कर रहे हैं। हमारे अंदर जो भी सलाहियतें हैं वो पोटेंशियल के रूप में हैं, तो पोटेंशियल को हमें एक्चुअल बनाना है। तो अगर हम गुस्सा हो जाएंगे तो हम हम अपनी सलाहियतों को बरूए कार नहीं ला पाएंगे, तो हम कुछ नहीं कर पाएंगे इस दुनिया में। तो ये इसलिए ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम वो करें, सब्र करें। और सब्र इसीलिए अल्लाह ताला ने एक बहुत बड़ी इबादत बताया है। तो इसलिए सब्र जो है वो ज़रूरी है अगर हम कोई भी कामयाबी इस दुनिया में और आखिरत में चाहते हैं।
जी जी आपा बिल्कुल बहुत अच्छे से आपने इसको वाज़ेह किया। इनफैक्ट एक सबसे बड़ी टीचिंग सब्र की यही समझ आई आपा आपके जवाब से कि we have to learn the art of problem management. और quran में तो चैप्टर 67 में जैसे आपने भी बताया, साफ आया है कि God created death and life to find out which one of you is best in conduct. तो अब वो सिचुएशंस पे ही पता चलेगा एक इंसान का क्या रिस्पॉन्स वो देता है जब वो डिफ़िकल्ट सिचुएशन, नेगेटिव सिचुएशंस को फेस करता है, और यही फिर बताएगा कि इंसान टेस्ट पे पूरा उतरा या नहीं उतरा। तो नेगेटिव सिचुएशन में आपा इंसान को नहीं पड़ना चाहिए, लेकिन हम देखते हैं कि लोग अक्सर नेगेटिविटी में पड़ जाते हैं और नेगेटिव इंसान जो है वो कभी भी खुदा की इंस्पिरेशन को नहीं पा सकेगा। In fact even for his worldly achievements negativity will not help him to get success. तो नेगेटिविटी इसलिए इतना बड़ा आपा ये एक ईविल है, तो इसके बारे में भी आप कुछ बताएं।
हम्म, सबसे बड़ा नुकसान तो नेगेटिविटी का यही है कि ऐसे शख्स को खुदा का इंस्पिरेशन नहीं मिलेगा, क्योंकि खुदा का नाम ही एक है अस्सलाम, Peace, जन्नत का नाम है दारुस्सलाम। तो ये सब आखिरत में, जन्नत में Peace ही Peace होगा। अब वहाँ हम यहाँ से हम इंतकाम, हेटरेड, जो गुस्सा लेकर जाएंगे तो वहाँ हम जगह कहाँ मिलेगी हमें। और इस दुनिया में जो कुछ भी हमारे पास है वो पोटेंशियल के रूप में है। जब हमें खुदा का इंस्पिरेशन मिलता है तब हम उस पोटेंशियल को एक्चुअल कर पाते हैं। तो हमें हर वक्त पॉजिटिव रहना है ताकि हमें फरिश्तों के ज़रिए से खुदा का इंस्पिरेशन हमें मिलता मिलता रहे। और ये तो बिल्कुल क्लियर है, quran से ही है कि सब्र का जो है अज्र जो है बग़ैर हिसाब, जबकि कोई रोज़ा नमाज किसी काम के लिए ये ये वर्स इस तरह से नहीं आई है कि बग़ैर हिसाब अज्र है, क्योंकि हर चीज़ हमारी इबादत के लिए भी सब्र चाहिए, हर चीज़ के लिए सब्र चाहिए। तो अगर सब्र हम नहीं करेंगे तो हम कोई काम नहीं कर सकते। अब हम जब हज करने जाते हैं, तरह तरह के अनप्लेजेंट एक्सपीरियंसेस हमें होते हैं, तो अगर हम सब्र नहीं करेंगे तो हमारा हज ही ख़राब हो जाएगा। तो हर काम के लिए हमें सब्र चाहिए। तो ये इसलिए बेहिसाब अज्र बताया गया है क्योंकि सेल्फ़ डिसिप्लिन जो है ये बहुत मुश्किल काम है और ये मुश्किल काम हम खुदा के लिए करते हैं, तो इसलिए ये हमें बताया गया है कि इसमें बेहिसाब अज्र है। कोई भी काम जब हम खुदा के लिए करते हैं तो उसमें उसका बहुत बड़ा अज्र होता है, लेकिन चूँकि ये मुश्किल काम है इसलिए इसका बहुत ज़्यादा अज्र है। और चूँकि हम खुदा के निज़ाम से मुताबिक़त करते हैं कि खुदा ने ऐसे ही निज़ाम बनाया है, अब कोई ऐसी दुनिया होती जहाँ हम अकेले होते तो सब्र करने की ज़रूरत ही ना पड़ती, लेकिन एक ऐसी दुनिया जहाँ हज़ारों हज़ारों लोग हमारे साथ हैं तो उनको उनकी रियायत करनी पड़ती है, उनके लिए कंसेशन देना पड़ता है। तो वहाँ पर हमें हर वक्त सब्र की ज़रूरत है और जब तक हम सब्र नहीं करेंगे हालात नॉर्मल नहीं होते। अब एक मोमिन की सबसे बड़ा काम ये है कि हम हमारे पास जो भी खुदा की बातें हैं वो हम दूसरों तक पहुंचाते रहें। तो अगर हम सब्र नहीं करेंगे और हमारा हालात नॉर्मल नहीं रहेगा तो हम दूसरों तक बात पहुंचा नहीं पाएंगे। तो <clears throat> उसमें जो सब्र और शुक्र भी एक ही साथ लिंक किया गया है, क्योंकि अगर हम सब्र नहीं करेंगे तो हमारे अंदर शुक्र भी नहीं पैदा होगा, क्योंकि अगर हम हर वक्त कंप्लेंट हमारा कंप्लेंट वाली मेंटालिटी में हर वक्त हम रहेंगे तो हम शुक्र क्या कर पाएंगे। शुक्र तो इसी पर होता है ना कि अल्लाह ताला की जो सारी ब्लेसिंग्स हमें मिली हुई हैं उसके लिए हम शुक्र अदा करें। अब कभी ऐसा होता है कि बहुत सारी ब्लेसिंग्स हमें मिली हुई हैं, एक आध चीज़ नहीं मिली हुई होती है, तो हम हम उसी पर फोकस कर देते हैं, तो इस तरीके से फिर हमारे अंदर फिर कंप्लेंट आ जाता है। तो हमें बहुत ज़्यादा सोच समझ कर ज़िंदगी गुजारनी है कि हर हालत में हमें खुदा का शाकिर बंदा बनकर रहना है, क्योंकि शाकिर बंदे ही के लिए जन्नत है। तो हमें जब तक खुदा का शुक्र नहीं अदा करेंगे, हमें हमको मतलब इतना बड़ा रिस्क हम ले रहे हैं कि हम वो जन्नत से महरूम हो जाएं। तो इसी को कल्ब सलीम कहा गया है quran में कि जो लोग आखिरत में कल्ब सलीम के साथ यानी पॉजिटिव हार्ट के साथ आएंगे उनको वहाँ जन्नत में जगह मिलेगी। तो अब इससे बड़ा और नुकसान क्या हो सकता है।
जी, आप अगला सवाल लेने से पहले कुछ कमेंट्स पढ़ना चाहूँगा। ये कमेंट भेजा है मिस रेशमा परवेज़ ने कोची से। उन्होंने लिखा है, Sabr isn't easy, Sabr is tears, Sabr is feeling alone, Sabr is swallowing insults, it is covering it is covering tears, Sabr is crying for the response of Allah. Shad Hussain साहब ने श्रीनगर से लिखा है, Sabr waiting for Almighty's God's design, जज़ाकल्लाह। सैयद हसीब शाह नकवी साहब ने पाकिस्तान से लिखा है, इन मौलाना's बुक और औराक तारीख, the events have been mentioned in a very good manner and also in the creator of modern Islam. Miss Farida Kamran ने इस्लामाबाद पाकिस्तान से लिखा है, we can achieve good results through patience. Doctor Aslam साहब ने सहारनपुर से लिखा है, Quran says that no matter what's the situation we are facing, we should be faithful and patient. As Allah is with us, He will never leave us alone. Mohammad Asif साहब ने कानपुर से लिखा है, आपा ने सब्र की जो डिटेलिंग की है वो सब्र की सही समझ देती है और सब्र हमारे लिए क्यों बेहद ज़रूरी है, हमें यहाँ से ये तालीम मिलती है। जज़ाकल्लाह खैर, CPS टीम को तहे दिल से शुक्रिया। आपा एक एक हदीस है कि सब्र से बेहतर और सब्र से बड़ा कोई गिफ्ट किसी इंसान को नहीं दिया गया है, तो इस इस हदीस को आप वाज़े करें।
हम्म, एक हदीस है कि सब्र से बेहतर और सबसे बड़ा कोई अतिया इंसान को नहीं दिया गया। हालांकि बहुत सारे लोग सब्र को कोवर्डिस समझते हैं, पसपाई समझते हैं। ये कोवर्डिस पसपाई नहीं है, बल्कि ये वाइज अप्रोच का दूसरा नाम जो है वो सब्र है। तो सब्र ही से हर किस्म की नेकियों का इनका सोर्स है, समझ लीजिए, हर किस्म की नेकियां। अगर हम बेसब्री करेंगे तो हर किस्म की बुराइयां जो है वो हमारे हिस्से में आएंगी। तो यहाँ तक कहा गया है कि जहन्नम को लज्जतों से ढाक दिया गया है और जन्नत को नाखुशगवारियों से। तो जितनी भी हम डिज़ायर्स को फॉलो करें, जो हमारी मर्ज़ी हो वो हम करें, तो कहते हैं कि ऐसा आदमी जो है सीधे जहन्नम के रास्ते पर चलता है। तो हमें इस दुनिया में यही हमारा टेस्ट है कि हम खुदा की मर्ज़ी के मुताबिक इस दुनिया में रहते हैं या अपनी मर्ज़ी के मुताबिक रहते हैं। तो यही तो हज़रत आदम का भी टेस्ट हुआ था। तो हज़रत आदम ने बाद में अपने गुनाहों की माफ़ी मांगी, अल्लाह ताला ने उनको माफ़ किया और उनको पहला पैगंबर भी बनाया। तो हम लोग जो हैं, हम लोग भी अगर गलती हो जाती है तो उसके लिए हम माफ़ी मांगें खुदा से। ये नहीं कि एकदम ही बिल्कुल बेध्यानी में चलते रहें चलते रहें, हमें ख़बर भी ना हो कि हम कितनी बड़ी गलती कर रहे हैं। तो मौलाना ने लिखा है कि जन्नत सब्र के उस पार है, अगरचे लोग अपनी नादानी से बेसब्री के उस पार समझ लेते हैं। तो ये जो है बहुत बड़ी बात है कि हमें सब्र का कितना बड़ा इंसेंटिव है सब्र करने का। तो हमें अपने ख़िलाफ़ मिजाज बातों को बर्दाश्त करना है, अपनी गलती मानना है, दूसरों का एतराफ़ करना है, और अब अपने हुकूक से ज़्यादा हमें जो है ध्यान हमारा अपनी ज़िम्मेदारियों पर रहे। तो अपने हुकूक तो आखिरत में मिलेंगे, इस दुनिया में हमारी ज़िम्मेदारियां ही ज़िम्मेदारियां। मौलाना ने कहीं लिखा है कि मोमिन की इस दुनिया में सिर्फ ज़िम्मेदारियां ही ज़िम्मेदारियां हैं, हुकूक तो आखिरत में मिलेंगे।
जी।
तो ये अगर हमारे दिमाग में ये सब बातें अगर बैठ जाएं तो सब्र हमें अच्छा लगने लगेगा, हमें लगेगा कि यही यही तरीक़ा ही है इस दुनिया में रहने का। तो दूसरे जो बहुत बड़ा इसका फ़ायदा है कि सब्र वाले जब हालात होते हैं ना, तो उससे हमारा इंटेलेक्चुअल डेवलपमेंट होता है, क्योंकि जब कोई शॉकिंग एक्सपीरियंस होता है तब हमारा जो है पोटेंशियल जो है वो रियलाइज़ होता है। और जो लोग आराम आराम से रहते हैं उनको कोई ऐसी तकलीफ़ नहीं होती, कोई परेशानी नहीं होती, सब्र का कोई मौका नहीं उनके लिए होता, तो वो उनके जो पोटेंशियल्स रियलाइज़ नहीं होते हैं।
तो सब्र करना जो है वो बहुत ज़रूरी है अगर हम अपना पर्सनालिटी डेवलपमेंट चाहते हैं तो। तो बहुत सारे लोग ऐसे होते हैं कि अगर किसी ने कोई तनकीद की तो बहुत तेज़ नाराज़ हो जाते हैं। तो उसकी वजह से क्या होता है कि दूसरा जो है वो सोचता है कि अब तनकीद कर देंगे तो ये ना, आदमी नाराज़ हो जाएगा, तो वो तनकीद करता ही नहीं है। तो इससे भी बचना है। दूसरे लोग हमें तनकीद करें, क्योंकि हम बहुत बार ऐसा होता है कि हम अपनी गलतियों को नहीं समझ पाते हैं, तो दूसरे लोग अगर तनकीद करते हैं तो उसको हमें वेलकम करना चाहिए। जैसे हज़रत उमर ने कहा था, God bless the man who sends me the gift of my own shortcoming, कि जो मुझे मेरे ऐब का तोहफ़ा भेजे उसको अल्लाह ताला की ब्लेसिंग। तो यही ऐब का तोहफ़ा भेजने का मतलब अगर हमारे अंदर कोई कमी है तो वो हम दूर कर पाएंगे। तो ये बहुत ज़्यादा इम्पॉर्टेंट है अपनी पर्सनालिटी डेवलपमेंट करने के लिए। तो सब्र को एक उसूल है और बेसब्री जो है वो एक मनफी रद्द अमल है। तो कोई भी बेसब्री कर सकता है, बस कुछ भी किसी ने कहा फ़ौरन रिएक्ट कर दिया, तो फ़ौरन रिएक्ट करना वो बेसब्री है और सोच समझ कर अपनी प्लानिंग करना वो सब्र है। तो सब्र को लोग ये समझते होंगे कि ये तो बिल्कुल कुछ मजहबी बात है। ये सिर्फ मजहबी बात नहीं बल्कि ये हिकमत अमली है, ये wisdom की बात है, क्योंकि इसी से हम अपनी दुनिया को बेहतर बना सकते हैं और आखिरत को भी। तो वक्ती तौर पर एक बार एक वकील ने मौलाना से बताया था कि वकील ने कहा कि कोई भी क्रिमिनल उसको ऐसा नहीं मिला जिसने जिसको शदीद रिग्रेट ना हुआ हो अपने अमल का, क्योंकि वो वक्ती तौर पर भड़क कर गुस्से में वो कर डालता है जो भी क्राइम करना होता है उसको, और फिर ज़िंदगी भर पछताता है। तो सब्र हमको ज़िंदगी भर के पछताने से हमें बचाता है। तो ये नफ़रत है, गुस्सा है, इश्तिआल में मुश्तइल हो जाना है, मनफी सोच है, ये सब जो है हमारे गोल से हमें डिस्ट्रैक्ट करती हैं। हमारा गोल जो है वो है तज़किया, अपनी पर्सनालिटी का का तज़किया करना, अपने अंदर जो भी मनफी बातें हैं उसको निकालना, जो भी ऐसी बात है जो खुदा की मर्ज़ी के ख़िलाफ़ हमारे अंदर है तो उसको ख़त्म करना। तो हमारा एक ज़िंदगी का एक मकसद है और हमारे पास बहुत थोड़ा सा टाइम है, तो हमें इस टाइम को ज़्यादा से ज़्यादा अपना तज़किया करने में, अपना पर्सनालिटी डेवलपमेंट करने में तो उस उसको लगाना है, और तभी हम अपने आप को इस काबिल बना पाएंगे कि हम जन्नत में दाखिले के मुस्तहिक ठहरें।
जी, और आपा आपने बहुत ही अच्छी बात बताई कि जन्नत सब्र के उस पार है, जो मौलाना साहब ने लिखा है। और आपा ये यहाँ पे जन्नत को समझना भी इतना ज़्यादा इम्पोर्टेंट है। ये हम इस हदीस से भी अंदाज़ा लगा सकते हैं कि रसूलुल्लाह ने एक मर्तबा फ़रमाया कि there are hundred levels in paradise and the distance between each level and the next is like the distance between the earth and the heaven, and Firdaus is the highest level of paradise from where the four rivers of paradise will flow. तो सब्र ही इसका एक प्राइस है। इतने ज़्यादा लेवल्स हैं पैराडाइज़ में, तो अगर एक इंसान इसको समझ ले तो वो हर लम्हा, हर सिचुएशन में वो सब्र करने के लिए तैयार हो जाएगा। तो सब्र करने में ही हिकमत है आपा। तो सब्र को ये भी कहा जाता है कि ये wisdom का दूसरा नाम है, तो इसके बारे में भी आपा हम सबको बताएं आप।
जो आपने बताया तो आखिरत में एक आदमी होगा जो जिसको दुनिया में बहुत ज़्यादा तकलीफ़ पहुंची होगी, तो उसको उसका इतना बड़ा बदला, इतना बड़ा बदला जन्नत की शक्ल में मिलेगा, तो वो देख के कहेगा कि मैंने तो आ, समझा नहीं था कि मेरे अमल का इतना बड़ा बदला है, तो मुझे तो फिर दुनिया में जाना होता और मैं फिर वो सारी जो अनप्लेजेंट सिचुएशंस वो झेल कर मैं आता और फिर और मुझे इसका बदला मिलता। तो इस दुनिया में हम असल में समझ नहीं रहे हैं कि हमारी जो ये सब्र वाली जो आ, हमारा जो सब्र सब्र करने की जो सलाहियत है, हम जिस सब्र करते हैं उसका कितना बड़ा बदला हमें आखिरत में मिलेगा। तो ये सब सोच सोच कर हम अपने आप को, हम अपने अंदर ये इनकलकेट करें ताकि हमारे जो अमल में वो आ, उसका रिफ्लेक्शन हो। तो सब्र जो है वो wisdom की बात है असल में। लोग कई बार ऐसा समझते हैं ना ये तो कोई मजहबी बात है। अब जो लोग हम एजुकेटेड लोग होते हैं वो समझते हैं कि इस इस ये ये हमारे लिए नहीं है, लेकिन सब्र जो है वो wisdom की बात है, जिसको कहते हैं, मौलाना ने बहुत लिखा है, ignore the problem, feed the opportunities. तो प्रॉब्लम को इग्नोर करना यही सब्र है। और प्रॉब्लम जो है वो बहुत कम होते हैं ज़िंदगी में, अपॉर्चुनिटीज़ बहुत ज़्यादा होती हैं। तो हम जो हैं थोड़ा सा अगर हम वेट करेंगे, सब्र करेंगे, तो हमारे लिए बहुत सारे दूसरे मौक़े आ जाएंगे और हम उस मौक़े को इस्तेमाल करके अपनी एक नई ज़िंदगी बना पाएंगे। तो वो थोड़ा सा सब्र की ज़रूरत होती है। तो और बाकी जो है सब काम खुदा की तरफ से हो जाता है।
तो यही हकीमाना तदबीर है जिसको सब्र और एराज़ वगैरह कहा जाता है। एक सहाबी हैं उमैर इब्न हबीब, तो उन्होंने कहा कि जो शख्स नादान की तरफ से पेश आने वाले छोटे शर पर राज़ी न होगा, उसको नादान के बड़े शर पर राज़ी होना पड़ेगा। तो इसी को मौलाना ने लेसर ईविल और ग्रेटर ईविल कहा कि शुरू में इब्तिदा में तो छोटा सा शर होता है, किसी ने कोई गाली दे दी, कोई गलत बात कह दी, तो आदमी गुस्सा हो जाता है, गुस्सा हो के वो रिएक्ट करता है, वो और अपने गुस्से के मुताबिक वो रिएक्ट करेगा, फिर वो दूसरा रिएक्ट करेगा, तो बात बढ़ते बढ़ते बहुत बड़ी बात हो जाती है। गाँव वाँव में तो लोग कत्ल ही कर डालते हैं। तो इस तरीके से बात बढ़ती चली जाती है। तो वो जो लेसर ईविल है वहीं पर इंसान रुक जाए ना, सब्र कर ले, तो वो वो ख़त्म हो जाएगा, बात वहीं के वहीं ख़त्म हो जाएगी और वो जो चेन रिएक्शन होता है वो नहीं होगा। और सबसे बड़ी बात यह है कि हम अपना टाइम जो हमारा वेस्ट हो रहा है इंतक़ाम लेने में, वो टाइम जो है हम वेस्ट नहीं करेंगे और उस टाइम को अपने मकसद हासिल करने में लगाएंगे। तो मुखालफत में तो सिर्फ टाइम बर्बाद होता है, और न सिर्फ इंडिविजुअल्स के साथ ऐसा है बल्कि पूरी पूरी कौम दूसरे कौम की मुखालफत करती रहती है। जिन लोगों ने मुखालफत नहीं की अपने काम में लगे, जैसे जर्मनी, जापान, और बहुत ज़्यादा तरक्की कर गए। और जो मुखालफत कर रहे हैं वो अब वो उनके पास जो अपने रिसोर्सेज थे उसको भी बर्बाद कर रहे हैं। तो मवाक़े अल्लाह ताला की दुनिया में बहुत ज़्यादा हैं। प्रॉब्लम जैसे इन्ना माल उसर युसरा, इन्ना माल उसर युसरा, तो जो है उस्र कम है और युस्र ज़्यादा है। तो इस तरीके से ये दुनिया जो है मवाक़े से भरी हुई है। तो हमें चाहिए कि हम मवाक़े को तलाश करें और उसको इस्तेमाल करें। तो यही सब्र ही है जो हमें नए नए मवाक़े को इस्तेमाल करने के लायक बनाता है। तो इस दुनिया में चांस की कोई कमी नहीं है। तो चांस जो है वो हमारे लिए एक चांस जाता है तो दूसरा आ जाता है, एक चांस जाता है दूसरा आ जाता है। तो इसलिए बस एक थोड़ा सा इंटरिम पीरियड जिसको कहते हैं, थोड़ा सा पीरियड होता है जब हमें समझ में नहीं आता कि हम क्या करें, लेकिन बहुत जल्द हालात बदल जाते हैं और ये तकरीबन सभी के साथ होता है। बहुत जल्द हालात बदल जाते हैं और नए नए मवाक़े को इस्तेमाल करके हम कामयाबी तक पहुंच पहुंच जाते हैं। तो ये सब बातें जो है ना वो सोचने की हैं और मौलाना साहब की किताबों में जगह जगह सब्र पर आया है, काफ़ी उन्होंने सब्र पर लिखा है। तो उसको पढ़ें और सोचें, तो इन सब बातों को अपने दिमाग में उसको बैठाएं।
जी, आप इनफैक्ट एक बड़ा अच्छा उन्होंने लिखा है मौलाना साहब ने कि a wise man is one who deliberately forgets the bitter memories of the past and he does not let his mind become a jungle of bitter thoughts. तो ये माइंड के लेवल पे मैनेज करना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी है। आप कुछ कमेंट्स पढ़ना चाहूँगा अगला सवाल लेने से पहले।
ये कमेंट भेजा है साजिद अहमद खान साहब ने नागपुर से। उन्होंने लिखा है, हम इस दुनिया में अकेले नहीं हैं बल्कि दूसरे इंसानों के बीच में रहते हैं। ये दुनिया हमारी नहीं है, दरअसल एक खुदा की दुनिया है, इसलिए सब्र ही सबसे बेहतर उसूल है। सब्र करना लेसर ईवल को एक्सेप्ट करना है और ग्रेटर ईवल से खुद को बचाना है। ये इन्होंने टेक अवे लिया है आज आपके जवाब से। जज़ाकल्लाह आपा, उन्होंने लिखा है। डॉक्टर सफ़ीना तबस्सुम ने सहारनपुर से लिखा है, making ourselves a positive personality is the goal of man. This is the gist of all the teachings of Maulana Sahab and this is what Islam wants for us. जज़ाकल्लाह फॉर रिमाइंडिंग। मिस कुरतुलैन ने uh, लंबा जवाब लिखा है, uh, लंबा कमेंट लिखा है, मैं इसको शॉर्ट में पढ़ना चाहूँगा। The entire life of Prophet Muhammad is replete with the fact that the credit of success of his great mission goes to the credit of immense focus on Sabr. Maulana would always say that Sabr is not a weakness, it is in fact test of power of controlling negativity which leads to a disastrous consequence. Brilliant explanation of Sabr by Farida ji. आप ये कमेंट और सवाल मोहम्मद गुल साहब ने भेजा है दुबई से। उन्होंने लिखा है कि this program is amazing and it's it charges me for the whole week. उनका सवाल ये है कि what are some practical tips for maintaining strong patience in daily life, specially in the face of challenging और डिफ़िकल्ट सिचुएशन। तो इसके बारे में बताएं।
प्रैक्टिकल यही है कि वक्ती तौर पर गुस्सा आता है, जैसे बीपी शूट कर जाता है तो गुस्सा आ जाता है, वक्ती तौर पर आता है, तो बस खामोश हो जाएं। तो मौलाना जो है वो बिल्कुल खामोश हो जाते थे और अपनी जगह को बदल दें। जैसे हम बैठे हैं तो वॉक करने लगें और उस, उस एक, एक कमरे में बैठे हैं तो दूसरे कमरे में चले जाएं, तो इससे फ़र्क पड़ता है। अगर वहीं बैठे रहें और वही सोचते रहें तो गुस्सा बढ़ता चला जाता है। तो अपने उसको थोड़ा सा पोस्चर को बदल लें और थोड़ा सा वॉक करना शुरू कर दें, तो थोड़ा सा अपने आप को थोड़ी देर के लिए गुस्सा आता है, तो थोड़ी देर के बाद फिर आदमी सोचना शुरू कर देता है कि इसका, इसका रिज़ल्ट क्या है। फ़ौरन ये सोचें कि इसका रिज़ल्ट क्या है। गुस्सा करना तो बड़ा अच्छा लगता है, लेकिन वही पछतावा, वो जैसे क्रिमिनल्स होते हैं, पछतावा ज़िंदगी भर का होता है। तो रिज़ल्ट सोचें और अपनी जगह को बदल दें, तो इससे थोड़ी देर में वो गुस्सा उतर जाता है।
जी।
और लोग एक और तरीका लोग करते हैं कि ठंडा पानी, हमारे एक कलीग हैं तो उनको जब गुस्सा आता है, तो पठान है वो, तो गुस्सा आता है तो उनकी बीवी जो है उनको ठंडा पानी ला के देती है, तो वो कहते हैं <laughs> पानी पीते पीते गुस्सा उतर जाता है।
जी।
तो इस तरीके की कई चीज़ें हैं जो आदमी इसको कर सकता है अपने हिसाब से।
अच्छा आपा एक और सवाल इसी से जोड़ना चाहूँगा कि सब्र वाला अमल जो है वो रिज़ल्ट ओरिएंटेड होता है हमेशा, तो इसको थोड़ा सा आप वाज़ेह करें।
हम्म, हम्म। तो सब्र जो है वही बेसब्री जो है उसका कोई रिज़ल्ट नहीं, उसका रिज़ल्ट तो डिस्ट्रक्शन है। और सब्र का जो है वो सारे ही अच्छे रिज़ल्ट जो हैं वो सब्र से ही हैं, क्योंकि अगर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने आप सोचिए कि सब्र न किया होता तो क्या होता, मक्के ही में सब ख़त्म हो गए होते, मक्के में जंग हो जाती और इतने कम तादाद में लोग थे, रिसोर्सेज थे नहीं, वहीं का वहीं ख़त्म हो जाते।
जी।
लेकिन पूरी ज़िंदगी आपकी सब्र की है। अब वो सब्र करने से क्या हुआ कि वो जो माइकल हार्ट ने किताब लिखी है हंड्रेड मैन पर, तो आपको सबसे ज़्यादा पूरी दुनिया का सबसे ज़्यादा कामयाब इंसान बताया है। तो वो सब्र की वजह से है। हर मौके पर आपने सब्र किया और ये सोचने लगे कि इस, इस इसको कैसे काउंटर करें, काउंटर स्ट्रेटजी क्या है, अगर एनिमी कुछ कर रहा है तो उसको हम कैसे डिफीट करें एनिमी को जंग के बगैर। तो इस तरीके से यही रिज़ल्ट ओरिएंटेड है कि हम सोचें। सबसे बड़ी चीज़ जो अल्लाह ताला ने दिया है वो इंसान को दिमाग दिया है, तो वो फ़ौरन दिमाग जो है वो सोचना शुरू कर देता है कि अब ये हालात ऐसे हुए हैं, अब क्या करें। फिर इस हमारे सबसे उसके बाद जो है वो आप हिदायत लीजिए quran से, हदीस से, रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से, और आप ये सब चीज़ों को बार बार पढ़ते रहिए, अपनी ज़िंदगी में अप्लाई करते रहिए, तो उससे आपको याद रहना चाहिए। जैसे मौलाना साहब को सब याद रहता था, जैसे कोई मौका आता था उनको फ़ौरन वो वर्स याद आ जाती थी, वस्तईनु बिस्सब्र वस्सलात, ये सेकंड चैप्टर में है कि तुम सब्र से और सलात से खुदा से मदद मांगो। तो जब आपको ये याद आ जाएगा ना, फिर आप उस पर सोचने लगेंगे, आप जाके तफसीर पढ़ेंगे, थोड़ा और डिटेल हासिल करेंगे उसकी। तो लेकिन सब्र को एक तरफ़ा होना चाहिए, क्योंकि अगर एनिमी आपका स्ट्रांग है, आपका जो अपोनेंट है वो स्ट्रांग है, तो वो कभी भी वो सब्र करने के लिए तैयार नहीं होगा। तो सब्र आप ही को करना पड़ेगा। तो ये एक तरफ़ा होना चाहिए। और इस और रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमेशा एक तरफ़ा तौर पर सब्र किया है। तो और दूसरे ये कि अल्लाह ताला ने इंसान को कबद में पैदा ही किया गया है और ये दुनिया जो है वो दारुल इम्तिहान है। तो इस दुनिया में इससे छुट्टी ही नहीं है कि हम सब्र करें। अगर मतलब अगर हमको कामयाबी हासिल करनी है तो हमें सब्र करना है, अगर हमको अपने को डिस्ट्रॉय करना है तो हम को सब्र की कोई ज़रूरत नहीं है। एक हदीस है, इन्न नस्र मा सब्र, तो सब्र ही के साथ कामयाबी है। तो इसलिए ये हमारे लिए बिल्कुल क्लियर है कि हमको अगर कामयाबी हासिल करनी है तो हमें सब्र करना है। तो बार बार आयतें भी हैं और बार बार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपने असहाब से फरमाया, क्योंकि असहाब को भी तमाम कुरैश के लोग परेशान करते थे, तो आप उनको कहते थे सब्र करो, सब्र करो। तो quran की एक आयत है चैप्टर अल इमरान में कि ऐ लोगो सब्र करो ताकि तुम फलाह पाओ। तो अब देख रहे हैं कि बेसब्री का जो अमल है वो काउंटर प्रोडक्टिव है, उससे कुछ नतीजा नहीं निकलने वाला है, और सब्र वाले अमल से जो भी नतीजा आप निकालना चाहते हैं वो निकल सकता है, क्योंकि अल्लाह ताला की ने यही निज़ाम ही रखा है कि सब्र के वाला जो अमल है उसी में अल्लाह की मदद मदद मिलेगी। तो हमें ये सब बातें अपनी ज़िंदगी में अप्लाई करना चाहिए, सोच समझ कर अपनी ज़िंदगी को, को हर काम करना चाहिए।
अच्छा, आप अगर quran में देखें तो एक आयत में आ, आया है कि those who believe forgive when they are angry, लेकिन अक्सर हम देखते हैं कि लोग कॉन्फ्रंटेशन में आ जाते हैं, वो एराज़ यानी अवॉइडेंस के प्रिंसिपल को नहीं जानते। जबकि अगर हम देखें कि quran में सौ दफ़ा से ज़्यादा एराज़ और सब्र के बारे में ज़िक्र किया गया है, तो दोनों में क्या ताल्लुक़ है सब्र और एराज़ में, इस इसके बारे में बताएं।
हम्म। दोनों रिलेटेड ही हैं, अवॉइडेंस और सब्र दोनों एक ही कॉइन के जैसे दो एस्पेक्ट होते हैं ना, तो उसी तरीके से है।
जी।
अवॉइड करते हैं, अवॉइड करने का मतलब भी सब्र ही करना है और सब्र करने का मतलब भी अवॉइड ही करना है, दोनों में बहुत ज़्यादा फ़र्क नहीं है। तो बहुत सारे अल्फाज होते हैं ना एक ही हकीकत को बताने के लिए। तो quran में आए वारिज़ अनिल जाहिलीन, एराज़ करो, तो एराज़ करो यानी जो जाहिल लोग का मतलब है कि जो बातों को नहीं समझते, तो बातों को समझ नहीं रहे हैं, इस वजह से वो मुखालफत कर रहे हैं, तो उनको थोड़ा सा टाइम लगेगा बातों को समझने में, तो इसलिए उनको टाइम देना चाहिए। और ये बिल्कुल साइकोलॉजी के मुताबिक है इंसान की, कि इंसान को बातों को समझने में टाइम लगता है। जब वो एक कंडीशन माइंड होता है, मैच्योर हो चुका होता है, तो उसको समझने में बात को टाइम लगता है।
तो हमें उस इस इस हकीकत से एडजस्ट करना है कि लोगों को टाइम देना है, उनको तरह तरह से समझाने की कोशिश करना है, और इसी तरीके से वो एक दिन ऐसा होगा। और तमाम पैगंबरों को देखिए, शुरू में लोगों ने मुखालफत की, लेकिन बाद में उन्होंने उन्हीं लोगों ने समझा, और ख़ास तौर पर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, तो उसको जब टाइम उनको मिला तो धीरे धीरे उनको बात समझ में आने लगी। और उसमें ख़ास तौर पर हज़रत यूनुस देखिए, हज़रत यूनुस ने बहुत दिनों तक अपने लोगों को खुदा का पैगाम पहुंचाया और वो बातों को समझ नहीं रहे थे, फिर वो छोड़ कर चले गए। फिर उन्होंने उसने मछली ने उनको निगल लिया, फिर उनको एहसास हुआ कि उन्होंने गलती करी है, फिर वो दोबारा गए, फिर उन्हीं लोगों ने, सारे के सारे लोगों ने उनकी बात को मान लिया, उनके फॉलोअर बन गए। तो <clears throat> ये है, देखिए दुनिया में एडजस्टमेंट तो हर हालत में करना ही पड़ता है। तो एडजस्टमेंट अगर हम अपने इंटरेस्ट के लिए करें तो बस उसका फ़ायदा दुनिया में ही मिलेगा, और अगर हम एडजस्टमेंट आखिरत के लिए करें, एडजस्टमेंट खुदा का पैगाम पहुंचाने के लिए करें, तो उससे हमें बहुत बड़ा फ़ायदा मिलेगा, अल्लाह ताला की मदद मिलेगी और अल्लाह की ब्लेसिंग्स मिलेंगी, और जो है माहौल नॉर्मल हो जाएगा। जब माहौल नॉर्मल हो जाएगा तो बहुत आसानी से हम खुदा की बातों को दूसरों तक पहुंचा सकते हैं, जो कि हमारी ज़िम्मेदारी है। एक मिसाल आपको देते हैं, बे, बे बहुत सारी मिसालें हैं। जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में जब एक बद्दू मस्जिद में आ गया था, उसने मस्जिद गंदी कर दी थी, तो सहाबा दौड़े उसके उसको मारने के लिए। तो रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा कि वो जगह साफ़ कर दो पानी से, एक डोल के पानी से, और उसको कुछ नहीं कहा। अब वो उसी पर इतना मुतास्सिर हो गया, अपने कबीले में जाके सबसे कहता है कि देखो मैंने उनकी मस्जिद को, उनकी इबादत गाह को गंदा कर दिया था, उन्होंने मुझे कुछ नहीं कहा, मुझे झिड़का नहीं और मुझे इस तरीके से जाने दिया बगैर कुछ कहे हुए। तो वो सबसे कहता कि मोहम्मद इतने अच्छे आदमी हैं। फिर यहाँ तक कि पूरा पूरा कबीला रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का फॉलोअर बन गया। तो ये जो है हमारे तमाम मसाइल जो है हल करता है एडजस्टमेंट, दुनिया के भी और आखिरत के भी। अगर हम खुदा के लिए करेंगे कोई भी काम, जब हम खुदा के लिए करते हैं तो उसमें बहुत ज़्यादा उसकी उसका अज्र मिलता है हमें, और दुनिया में करते हैं तो दुनिया की कामयाबी उसमें मिलती है। तो ख़ास तौर पर हम चूँकि हमारा मिशन जो है उसके हिसाब से हमें खुदा का पैगाम लोगों तक पहुंचाना है, तो हमें इस बात का ख़ास ख्याल रखना है कि हमें हर हाल में एडजस्ट करना है दावती मसलहत की वजह से।
लोग तो एडजस्ट कर ही रहे हैं, लेकिन वो उनके अंदर जो लोग बाहर रहते हैं तो दावती मसलहत को वो नहीं समझते, अपने अपने मफादात की वजह से वो एडजस्ट करते हैं, तो उससे उसमें कोई उनको उसका अज्र नहीं मिलेगा। तो ये है एडजस्टमेंट जो है ना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
जी। जी, जज़ाकल्लाह आपा। आपा आखिरी सवाल पूछने से पहले ये तीन कमेंट्स पढ़ना चाहूँगा। काफ़ी कमेंट्स आ रहे हैं लेकिन अब वक्त भी हो गया है। आ, ये कमेंट भेजा है इमरान अहमद साहब ने दिल्ली से। उन्होंने लिखा है, माशाअल्लाह आपा, सब्र उसूल के तहत अपनी ज़िंदगी में शामिल कर, करना बहुत अहम बात है। मजबूरी के तहत तो लोग सब्र करते ही हैं, लेकिन आइडियल ये है कि हम अपने असूल बनाएं कि हम ताकत रखते हुए भी सब्र करें। जज़ाकल्लाह आपा। मोहम्मद याकूब उमरी साहब ने लिखा है, जज़ाकल्लाह आपा for the valuable lecture on Sabr. Sabr means supporting the creation plan of God. This is an important point about Sabr. Khalid Ansari साहब ने दिल्ली से लिखा है, practicing Sabr gives enough time to take corrective decision. Time is a big healer and practicing Sabr saves one from hectic decisions. आपा आखिरी सवाल मेरा ये है कि Maulana Wahiduddin Khan साहब ने तो बहुत ज़्यादा एम्फसाइज़ किया है सब्र पर, आ, उन्होंने आर्टिकल्स भी लिखे हैं, तो उन्होंने ये भी कहा था एक दफ़ा कि सोशल लाइफ में जो सब्र करे आ, आ, लोगों के यानी लोगों के दरमियान रहते हुए, तो उसका सवाब कई ज़्यादा है। तो ऐसा क्यों कहा उन्होंने, या इसके बारे में थोड़ा सा बताएं हम सबको।
असल में आदमी जब अपने घर में रहता है तो इतना ज़्यादा उसको सब्र करने की ज़रूरत ही नहीं पड़ती है, उसकी मर्ज़ी के मुताबिक सब काम होता रहता है। लेकिन जब इज्तिमाइयत जो होती है, जब सब लोगों के साथ मिलकर काम करना होता है, जैसे हमारा मिशन है मिलकर काम करना होता है, तो वहाँ पर सब्र की ज़्यादा ज़रूरत होती है। तो तरह तरह से उसको ऐसा लगता है कि उसका अप्रिसिएशन नहीं हो रहा है, उसको इग्नोर किया जा रहा है, उसको अहमियत नहीं दी जा रही है, कोई बात से वो अफेंड हो जाता है। तो हर आदमी इतना सोच समझ के बात नहीं करता, कुछ बात कह दिया तो वो अफेंड हो गया। तो ये सारी चीज़ें जो हैं बार बार वो बार बार उसको तजर्बा होता रहता है। तो उस वक्त अगर वो अल्लाह की खातिर सब्र करे तो ये बहुत बड़ी बात है, क्योंकि अगर वो फैमिली में अपनी सब्र करेगा तो वो तो अपनी फैमिली को यूनाइट रखने के लिए, फैमिली के इंटरेस्ट के लिए सब्र करेगा ना। लेकिन अगर बाहर सब्र कर रहा है और कुछ जो इज्तिमाइयत होती है, जहाँ कोई सोशल लाइफ होती है या हुकूमत होती है, उसमें भी बहुत कुछ सब्र करना पड़ता है, मिशन चल रहे होते हैं उसमें सब्र करना पड़ता है, और वो फिर वो अल्लाह की खातिर सब्र करे तो वो जो है वो बहुत ज़्यादा इम्पोर्टेंट होता है। तो जितना ज़्यादा उसको उसमें तकलीफ़ होती है तो उतना ही ज़्यादा उस उसको उसमें सब्र मिलता है। तो ये ख़ास बात है islam की कि अगर हमें कोई भी तकलीफ़ पहुंचती है, कहते हैं कि कांटा भी चुभता है तो फिर हमें उसका अज्र मिलता है, उसका सवाब अल्लाह ताला देते हैं। तो हमें हर वक्त बस खुदा को याद रखना है और खुदा की मर्ज़ी के मुताबिक अपना हर काम करना है, तो उसका सवाब हमें हर अमल का सवाब मिलेगा। सिर्फ ऐसा नहीं है कि सिर्फ नमाजी रोज़े का सवाब मिलेगा। तो अपने अपने ईमान की हिफाजत के लिए इंसान को चाहिए कि वो बेमसला, बेशिकायत इंसान बन जाए, जिसको मौलाना कहते थे नो प्रॉब्लम पर्सन। तो नो प्रॉब्लम पर्सन बन जाना ये हमारे अपने लिए अच्छा है, क्योंकि हम हमारा एक गोल होना चाहिए और उस गोल में कोई डिस्ट्रैक्शन नहीं होना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें डिस्ट्रैक्ट करती हैं। अब मैंने कई बार देखा है जो जाहिल लोग होते हैं, जाहिल औरतें होती हैं, अब वो हर वक्त इनकी शिकायत उनकी शिकायत बैठ के करती रहती हैं। तो वो इसकी वजह से क्या है कि वो इम्प्रूव अपने आप को नहीं करती, बस जो उनको जितना आता है काम बस उतना ही आता है, क्योंकि वो हर वक्त दूसरों की शिकायतों में लगी रहती हैं। तो अगर हम भी एजुकेटेड लोग भी यही करें कि हर वक्त दूसरों की शिकायत में लगे रहें, दूसरे के ख़िलाफ़ प्लान करते रहें, तो हम अपने पोटेंशियल्स को अवेकन नहीं कर सकेंगे, अपने पोटेंशियल को रियलाइज़ नहीं कर सकेंगे, एक्चुअलाइज नहीं कर सकेंगे। तो इसलिए बहुत ज़्यादा ज़रूरी है कि हम अपने आप को बचाएं। सेव योरसेल्फ जो मौलाना कहते थे, ये बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तो इसके लिए हमें अपनी नेगेटिविटी तो देखिए आएगी, इंसान आम तौर पर बहुत सेंसिटिव होता है, ज़रा ज़रा सी बात में उसको तकलीफ़ पहुंच जाती है। तो वो जो नेगेटिविटी है उसको हमें positivity में कन्वर्ट करना है, तरह तरह से उसको रीज़न आउट करके कन्वर्ट करना है, ताकि वो जो है वो नेगेटिविटी को ख़त्म कर दे। मौलाना का तो बहुत ही ऊंची दर्जा था, वो तो उन वो नेगेटिव नेगेटिव बात को सुनते ही नहीं थे। हम लोग तो सुनते हैं, तो हम सुनते हैं तो फिर हम उसको चाहिए कि हम उसको रीज़न आउट करके नेगेटिविटी को कन्वर्ट करें positivity में। मिसाल के तौर पर अगर किसी से एक तकलीफ़ हो गई है हमें, तो उसकी बहुत सारी अच्छी बातें होंगी, वो हम उसको याद करें कि उसने हमारे साथ इतना सारे अच्छे काम किए हैं। तो बहुत तरीके से हम उसको रीज़न आउट कर सकते हैं। यही करें कि अगर हम नेगेटिव हो जाएंगे तो हमारी पर्सनालिटी अपनी अपना हमारा नुकसान होगा। तो ये है कि उसको हर चीज़ को हम अल्लाह के खाने में डालें। हम ये सोचें कि अल्लाह ने यही दुनिया बनाई, यही तो अल्लाह की मर्ज़ी के मुताबिक ही हमें इस दुनिया में रहना है। जब अल्लाह कह रहा है कि तुम पॉजिटिव इंसान बनो, अपना तज़किया करो, तो हम हमें यही करना है। तो इस तरीके से हम अपने आप को, अपनी नेगेटिविटी को अपना हम ख़त्म कर सकते हैं और एकदम कंप्लेंट फ्री इंसान बन सकते हैं।
तो यहाँ फिर मैं वही याद दिलाऊँगी एक किस्सा के एक बार रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी इंसान, कोई सहाबी जा रहे थे रास्ते में, कहा कि ये जन्नती इंसान है, जबकि जन्नती तो बताया नहीं जाता था कि कौन जन्नती है कौन जन्नती नहीं है। तो अब लोगों को बड़ी क्यूरियासिटी हुई कि क्यों उस, उसके बारे में आपने कहा कि वो जन्नती है। लोग गए वहाँ पर मालूम करने के लिए, तो तीन दिन उसके पास रहे, क्योंकि पहले ज़माने में तीन दिन कोई भी किसी के घर भी मेहमान रह सकता था। वो उससे पूछा नहीं, पूछेंगे तो पता नहीं उसकी समझ में आएगा क्या बताए क्या ना बताए। उसको देखने गए कि आखिर वो ऐसा कौन सा अमल करता है कि उसकी वजह से उसको जन्नती बताया गया है। तो देखा कि वही नमाज रोज़ा जो सब करते थे वही वो भी करता था। तो जब तीन दिन हो गया तो उसने पूछा कि आखिर आप आए थे तो कोई मकसद रहा होगा आपके आने का? तो तो अब उन्होंने बताया कि मैंने ऐसा पैगंबर से सुना था तो वही मैं देखने आया था, तो यहाँ तो मैंने कुछ ख़ास एक्स्ट्रा ऑर्डिनरी चीज़ पाई नहीं। तो उसने ये कहा कि मैं अपने अंदर, उसने कहा मैं अमल तो वही है, नमाज रोज़ा वही सब सब करते हैं, वही मैं भी करता हूँ, लेकिन मैं अपने अंदर किसी के लिए कोई गिश, जिसको हम मैलिस कह सकते हैं, कोई गिश नहीं पाता। तो हमें अपने अंदर से मैलिस को जो किसी भी वजह से पड़ जाए तो वो उसको निकाल निकाल के खुरच खुरच के उसको फेंक देना है। तो इस तरीके से हम अपना मुकम्मल तज़किया कर पाएंगे। और तज़किया जो है बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। तज़किया के बारे में मौलाना ने लिखा है कि प्योरीफाइड पर्सनालिटी जो है वो आखिरत में उसके लिए जन्नत के दरवाज़े अपने आप खुलते चले जाएंगे। जैसे रिमोट कंट्रोल सिस्टम होता है ना, आजकल बड़ी बड़ी बिल्डिंगों में दरवाज़े खुलते चले जाते हैं, तो ऐसे ही उसके लिए जन्नत के दरवाज़े खुलते चले जाएंगे। तो तज़किया आप समझ सकते हैं कि कितना ज़्यादा ज़रूरी है हमें अपना तज़किया करना, और तज़किया जो है उसके लिए सब्र ज़रूरी है। तो इज्तिमाई ज़िंदगी में देखिए, एक तो मिलजुल कर काम करना जो है बहुत ज़्यादा ज़रूरी है, क्योंकि अगर एक मिशन चल रहा है तो ये ज़िम्मेदारी होती है कि सब लोग उसको सपोर्ट करें। तो इसमें मैं एक मिसाल दूंगी साद इब्न उबादा की, कि जब रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम मदीना गए और वहाँ लोगों ने आपको सरदार बना लिया, तो ये जो है कबीले के सरदार थे ये, तो इन लोगों को आसानी से इन लोगों ने एक्सेप्ट नहीं किया। लेकिन उस वक्त तो चूँकि अब रसूलुल्लाह थे तो मान लिया, लेकिन बाद में जब हज़रत अबू बकर खलीफा हुए, तब हज़रत अबू बकर और हज़रत उमर खलीफा हुए, तो उनको ये बात जो है बहुत ज़्यादा शाक लगी हो कि ये वो तो लीडर थे कबीले के और बहुत ही उनका बड़ा कबीला था, तो वो शाम चले गए। उन्होंने सपोर्ट करने के बजाय हज़रत अबू बकर का ज़माना, हज़रत उमर का ज़माना जो था, उसमें हज़रत अबू बकर के ज़माने में तो ख़ास तौर पर बहुत ज़्यादा हालात ख़राब थे, तो उनको सपोर्ट करने के बजाय उन्होंने वो शाम चले गए। तो वो ये चीज़ जो है बिल्कुल ही एक्सेप्टेबल नहीं है, एक डिवाइन मिशन जब चल रहा हो तो। तो कहते हैं कि उनके जब इंतकाल हुआ तो लोगों ने ये आवाज़ सुनी, हमने खजरज के सरदार साद इब्न उबादा को कत्ल किया है। तो अब ये आवाज़ सुनी तो मौलाना ने कहीं लिखा है कि शायद जिन्नों की आवाज़ थी ये। तो ये बहुत ज़्यादा गलत बात है कि अगर हम एक डिवाइन मिशन चल रहा है तो उसको आ, कोई ना कोई प्रीटेक्स्ट पर कि किसी ने हमें ये कह दिया, किसी ने हमें वो कह दिया, या हमें जो है इग्नोर किया जा रहा है, हमें अप्रिसिएशन नहीं मिल रहा है, ये कह के अलग होना ही जो है बहुत बहुत बड़ा रिस्क लोग ले रहे हैं। किसी हालत में भी कोई मिशन इस तरह का चल रहा हो, दावा मिशन, तो उसको उसमें जो लगा हुआ है उसको अलग नहीं होना चाहिए, बल्कि बर्दाश्त करना चाहिए। और जो सब्र बर्दाश्त का जो अज्र है उस पर नज़र होनी चाहिए कि दुनिया में भी वो उसको अज्र मिलेगा और आखिरत में उसके बदले में जन्नत मिलेगी।
जज़ाकल्लाह आपा, thank you for doing this important session today. So we will end today's session and we'll be back next Sunday 10:30 AM. Thank you.